चलिए सुबह 10 बजे की बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। लखीमपुर हिंसा मामले में आरोपी ashish mishra को police रिमांड पर लेने की प्रक्रिया जारी हो चुकी है और थोड़ी देर में police आशीष को रिमांड पर लेगी और ashish mishra को आज से 15 अक्टूबर की सुबह 10 बजे तक police रिमांड पर रखा जाएगा। आशीष से sit घटनास्थल पर ले जाकर सवाल पूछेगी, साथ ही घटना के वक्त वो कहां था इसे साबित करने के लिए ashish mishra को कहा जाएगा। जो काफिला डेप्यूटी सीएम को लेने गया था उसमें कुल कितने वाहन थे, उन वाहनों पर कितने कार्यकर्ता और पदाधिकारी सवार थे, उन वाहनों को कौन चला रहा था, ये वाहन किसके इशारे पर चल रहे थे, किसने भीड़ के ऊपर वाहन चढ़ाने का हुक्म दिया था, ऐसे अनगिनत सवालों के जवाब police रिमांड के दौरान तलाशेगी।
लखीमपुर हिंसा में मुख्य आरोपी ashish mishra की मुश्किलें अब दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही हैं। आज इसी कड़ी में sit police custody remand में आशीष को लेगी और ये समय 10 बजे से शुरू होगा। आज 10 बजे से शुरू होने वाला समय 15 तारीख सुबह 10 बजे तक चलेगा और इस दौरान आशीष से वो तमाम सवाल हिंसा से जुड़े हुए किए जाएंगे। यहाँ से 10 बजे sit की टीम उन्हें लेने आएगी और उसके बाद crime ब्रांच के अपने दफ्तर में ले जाकर पूछताछ करेगी। इसी कड़ी में आप देख सकते हैं कि जेल के बाहर भारी police बल तैनात किया गया है, जिससे कि जब आशीष को यहां से ले जाया जाए तो किसी भी तरह का कोई प्रदर्शन की स्थिति अगर बनती है तो उससे समय रहते निपटा जा सके। इसी के साथ साथ करीब 10 बजे इस गेट से, जेल के गेट के सामने से और रिजर्व police लाइन में जहां पर crime ब्रांच का दफ्तर बना हुआ है उसके भीतर कमरों में ले जाया जाएगा और वहां पर crime ब्रांच और sit मिलकर पूरे मामले से जुड़े हुए तमाम सवाल की पूछताछ करेगी। इसके साथ साथ लखीमपुर हिंसा में जो तमाम सवाल आशीष से जुड़े हुए हैं कि कार में 315 बोर के राइफल के खोखे कैसे मिले, आखिर उस रास्ते से आशीष का काफिला क्यों गया जहां पर मना किया गया था। तो ऐसे में तमाम सवाल हैं जिनकी कड़ियां मिलना बहुत ज़रूरी है और इन्हीं सवालों के जवाब के लिए sit आज से जुटेगी, जिसके बाद उम्मीद यही जताई जा रही है कि जल्द ही वो तमाम बड़े नाम भी इस जांच में खुलेंगे जो इस हिंसा में सबसे बड़ी वजह भी रहे हैं। कैमरामैन दिवाकर के साथ शुभम पांडे, जी मीडिया, लखीमपुर।
और इसी खबर पर और ज्यादा बातचीत के लिए सीधे रुख करेंगे अपने सहयोगी का। लखीमपुर से इस वक्त हमारे साथ हमारे सहयोगी शुभम पांडे हमारे साथ जुड़ गए हैं। शुभम, क्योंकि 10 बजे का वक्त तय किया गया था कस्टडी में लेने के लिए, क्या sit की टीम पहुंच चुकी है, प्रक्रिया शुरू?
जी बिल्कुल, अभी थोड़ी देर पहले ही यहाँ पर अंदर police पहुँच चुकी है और वो प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। sit की टीम अंदर जा चुकी है जेल के अंदर और थोड़ी ही देर में अंदर उसका मेडिकल कराया जा रहा है। मेडिकल कराने के बाद वहाँ से टीम आशीष को लेकर के सीधा crime ब्रांच, जो कि ठीक सामने ही दफ्तर बना हुआ है रिजर्व police लाइन में, और उसके अंदर crime ब्रांच के दफ्तर में ले जाएगी आशीष को और वहाँ पर वो सवालों का दौर एक बार फिर से शुरू होगा, जो इन्वेस्टिगेशन के दौरान तमाम ज़रूरी सवाल हैं जिनका जवाब जानना ज़रूरी है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए यहीं पर ही संवाददाता लखीमपुर के दिलीप जी हैं। दिलीप जी, कब से कितनी देर में पूरी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और क्या लगता है?
देखिए, अभी ये प्रोग्राम पर पहले जो कोर्ट ने कहा था कि 10 बजे इनको जो है न्यायिक हिरासत में, इनको जो कस्टडी, police कस्टडी में लिया जाएगा और उसके तहत सदर कोतवाली की police वहाँ पे पहुँच भी चुकी है। गेट पर गाड़ी लगी है, कुछ ही क्षणों में वहाँ से इनको कस्टडी में लेकर के सीधे crime ब्रांच के ऑफिस ले जाएगा। वहाँ पर उनसे जो है पूछताछ के सारे वहाँ पे अधिकारी मौजूद हैं और उनसे कोशिश की जाएगी कि जो भी जो FIR में FIR दर्ज कराए गए उसके फेवर में साक्ष्य जुटाए जा सकें।
तो बिल्कुल, ये उसके बाद थोड़ी देर में यहाँ से ashish mishra को ले जाया जाएगा और उसके बाद क्योंकि वहाँ पर sit की पूरी टीम मौजूद है, तमाम वरिष्ठ अधिकारी, DIG Upendra Agarwal, ये तमाम वरिष्ठ अधिकारी वहाँ पर मौजूद हैं और एक बार इन्वेस्टिगेशन पूरी तरह से शुरू हो जाएगी, जिसके बाद बताया जा रहा है कि रिक्रिएशन भी कराया जा सकता है, उन जगहों पर भी ले जाया जा सकता है जहाँ पर हिंसा की पूरी वारदात को अंजाम दिया गया। इसके साथ साथ जो भी चीज़ें महत्वपूर्ण